हे गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और इस वीडियो में गाईज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में कीबोर्ड में जो है वाइस टाइपिंग का आपसन नहीं आ रहा है तो उसको आप कैसे अपने फोन में ला सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो गाईज चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो first of all यहाँ पे आपको अपने फोन में जो है सेटिंग को ओपन कर लेना है सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो है उपर के और slide करनी है और यहाँ पर आपको एक option आता है यहाँ पर आप देख सकते हैं additional setting करके तो यहाँ पर आपको जो है click करना है यहाँ पर click करने के बाद आपको language and input को option आएगा तो यहाँ पे आपको guys click करना है यहाँ पे जैसे ही आप click करते हैं तो आपको current keyboard का option आता है तो यहाँ पे आप जैसे ही click करेंगे तो आपके सामने guys इस तरीके से option आता है तो यहाँ पे आपको जो है Google voice typing करके एक option आ रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आप अपने फोन में जो है WhatsApp को ओपन करके जो है अपना keyboard जो है चेक करेंगे तो यहाँ पे आपके फोन में डेफिनेटली जो voice टाइपिंग को जो option होता है वह यहाँ पे आपके फोन में आ जाएगा तो गाइज इसी तरीके से आप जो है अपने फोन में keyboard में जो है voice टाइपिंग को option ला सकते हैं तो गाइज अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे तो चलिए गाइस मिलते हैं नेस्ट वीडियो में